क्या आप हमारे साथ में जुड़ने के लिए तैयार हैं? कर, काम करने के लिए तैयार हैं? तो अब अगर काम करने के लिए तैयार हैं दोस्तों, तो आज यहां जाने से पहले आप लोग अपना नंबर एक बात तो रजिस्ट्रेशन करा के जाइएगा। क्या करके जाना है? रजिस्ट्रेशन करवा के आप लोग जाइएगा। रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस यहाँ पर बहुत साधारण है। आपको एक आधार कार्ड देना होगा। क्या देना होगा? आधार कार्ड। जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो फिर आप अपने लिए एक किताब जो है कि बुक कर सकते हो। ये किताब आती है आपकी, रजिस्ट्रेशन के बाद आपको मिल जाएगी। कंप्लीट जानकारी है इस किताब में। कंपनी का मतलब ए टू जेड या मतलब क से लेकर के ज्ञ तक सारा नॉलेज है इसमें कंपनी के बारे में। क्योंकि एक घंटे में न तो मैं आपको सारी डिटेल बता सकता हूं और ना ही आप सारी डिटेल याद रख पाओगे। समझ में आ रही बात? इसीलिए इस किताब को खरीद के लेकर के जाना। ये छह सौ रुपए की किताब है। इसको लेने के लिए मैं आपको फोर्स नहीं करूंगा, मैं आपको सजेस्ट करूंगा, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये किताब जरूर लीजिएगा, क्योंकि इस किताब में कंपनी के बारे में आप सब कुछ जानकारी हासिल कर पाएंगे। कंपनी कहां से शुरू हुई, कंपनी के फाउंडर मैनेजर जो डायरेक्टर है वो कौन है, एम डी कौन है, सी ई ओ कौन है, हेड ऑफिस कहाँ है, फैक्ट्री कहाँ है, कितने प्रोडक्ट हमारे हैं, किस प्रोडक्ट में क्या इंग्रेडिएंट डाला हुआ है, कौन सी जड़ी बूटियां डाली हैं, क्या परहेज करना होगा, कैसे खाना होगा, सारी जानकारी इस किताब के अंदर है। ये जानकारी केवल आपको ही नहीं चाहिए, बल्कि अगर आप किसी को बताना चाहोगे तब भी तो आपके पास में कुछ दिखाने के लिए होना चाहिए, प्रेजेंटेशन करने के लिए कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। समझ में आ गई बात? यस और नो? अरे हाँ या ना? तो क्या आज आप लोग जुड़ने के लिए तैयार हैं? कितने लोग हैं जो जुड़ने के लिए तैयार हैं? ओके, बाकी लोगों का ये हॉल बंद कर देना और किसी को जाने मत देना सर, और इनसे पूछना कारण बताओ कि क्यों नहीं जुड़ना चाहते हो आप। हम गरीब लोग हैं दोस्तों, गरीब लोग, बहुत गरीब लोग। हमारे पास में खोने के लिए कुछ नहीं है और यही हमारी सबसे बड़ी ताकत है। यही हमारी सबसे बड़ी ताकत है कि हमारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है और पाने के लिए पूरा संसार पड़ा हुआ है, पूरा संसार। किसी भी व्यापार कर किसी भी व्यापार की शुरुआत करने के लिए, बैठ जा बहन, दस मिनट बचने कहां जा रही है। किसी भी व्यापार की शुरुआत करने के लिए कम से कम दस बीस लाख रुपया चाहिए। जो दस लाख बीस लाख रुपया लगाएगा ना, उसको डर रहेगा कि मेरा बिजनेस चलेगा या नहीं चलेगा। वो सोचे दस बार। हम क्यों सोचे?
जिस इंसान ने कंपनी बनाई, जिसने हजारों करोड़ रुपए कंपनी बनाने में लगा रखे हैं, उनको डरना चाहिए कि मेरी कंपनी चलेगी या नहीं चलेगी। हम तो यार अपनी जरूरत का पांच हजार रुपए का सामान खरीद रहे हैं, और अगर अब भी हमें डर लगता है तो एक कहानी सुनाता हूं आप लोगों को। एक हमारे जैसा मिडिल क्लास इंसान था जो नदी में डूब रहा था, तो एक कश्ती वाला आया उसके पास में और उसको बोला कि आजा बैठ जा, मैं तेरे को बचा लूंगा। वो बोला नहीं, मुझे तो बचाने के लिए भगवान आएंगे। कौन आएगा? भगवान आएंगे। आगे वो डूबता रहा, आगे बढ़ता रहा, तूफान की लहरों में वो आगे आगे जाता रहा। दूसरा नाव वाला आया, दूसरे नाव वाले ने बोला आजा बैठ जा, मेरी नाव में बचा लूंगा। बोला नहीं, मुझे तो बचाने के लिए भगवान आएंगे। तीसरा नाव वाला आया, बोला मुझे बचाने के लिए भगवान आएंगे। और उसके बाद में वो तूफान और गहरा होता गया और वो बेचारा डूब करके मर गया। मरने के बाद में जब वो पहुंचा भगवान के पास में और भगवान से कहा कि मैं तो तुम्हारा बहुत बड़ा भक्त था, मैंने तुम्हारी जिंदगी भर आराधना की, तुम्हारी पूजा की, और मैंने जब तुमसे मदद मांगी कि मुझे बचाने आओ तो तुम क्यों नहीं आए? बोला हरामखोर उल्लू के पट्टे, भेजा तो था दिनकर कुशवाहा को तेरे पास में अपॉर्चुनिटी लेकर के, जुड़ा क्यों नहीं? नाव लेकर के भेजा तो था तेरे पास, बैठ जाता, तेरी नैया पार लगा देता। समझ में आ गई बात? यस और नो? अरे रोज भगवान से प्रार्थना करते हो, हे भगवान कोई रास्ता मिल जाए, अरे करते हो प्रार्थना, तो आज रास्ता मिल गया तो बैठ जाओ इस नाव में। समझ में आ गई बात? यस और नो? बस एक बात याद रखना कि जुड़ तो जाओगे और जुड़े हुए भी हो, बहुत सारे लोग जुड़े हुए भी हैं और बहुत सारे लोग आज हमारे साथ जुड़ेंगे भी, लेकिन यह याद रखना कि जैसे ही आप इस हॉल से बाहर जाओगे, आप अपने घर में जाओगे, अपने मम्मी पापा से, अपने पति पत्नी से, अपने बच्चों से जब जिक्र करोगे तो उन्हें इस मीटिंग के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है। तो हो सकता है वो आपको इस काम को करने से मना करें। कोई भी किसी काम का विरोध क्यों करता है? कोई भी किसी विचारधारा का विरोध क्यों करता है? बहुत आसान भाषा में समझाता हूं। जब कोई ये इंसान ये कहता है कि अरे छोड़ो ये सब बकवास है, ऐसा कुछ नहीं होता, तो वो सिर्फ एक ही कंडीशन में कहता है, जब उसे पता नहीं होता है, जब उसे नॉलेज नहीं होता है, जब उसे ज्ञान नहीं होता है, इसलिए वो कहता है ऐसा कुछ नहीं होता। ऐसी कंपनियों में कामयाबी नहीं मिलती है। वो इंसान कहेगा जिसने कभी ऐसी कंपनियों में काम नहीं किया है। वो इंसान कहेगा जिसने ऐसी कंपनियों में काम करके केवल और केवल मुंह की खाई है, ठोकर खाई है, जो फेल हुआ है, जो अज्ञानी है, वो इंसान कहेगा कि network marketing में करियर नहीं बन सकता। क्या दिनकर कुशवाहा सर ये कहेंगे कि network marketing मत करो, इसमें करियर नहीं बन सकता? क्या सुशील सर कहेंगे इस बात को? कौन इंसान कहेगा कि कंपनियों में कामयाबी नहीं मिल सकती है? जो अज्ञानी होगा। कौन होगा? अज्ञानी। मेरी बात समझ में आ गई? यस और नो? उदाहरण के तौर पर आप लोग मुझे बताओ कि भगवान में आस्था रखते हो? अरे रखते हो? अरे हाँ या ना? पूजा पाठ करते हो? यकीन है भगवान है? जानते हो या मानते हो? अब बोलो, जानते हो या मानते हो? है कोई ऐसा व्यक्ति है जो जानता है कि भगवान है? हम सब लोग मानते हैं कि भगवान होता है, जानते नहीं है। यस और नो? हमारे जैसे माता पिता ने हमें सिखाया अपने अपने धर्मों के अनुसार, अपनी अपनी जाति के अनुसार, हम अपने अपने आराध्य को मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि वैसा ही हमारे माता पिता से हमें संस्कारों में मिला, हमारे दादा परदादाओं से संस्कारों में मिला, टीवी में रामायण देखी, महाभारत देखी, इन सब से हमें सीखने को मिला, समझने को मिला कि ये भगवान श्री राम है, ये भगवान श्री कृष्ण है, ये पैगंबर साहब हैं, ये गुरु नानक देव हैं, ये जीसस हैं, ये भगवान बुद्ध हैं। समझ में आ रही बात? अरे यस और नो? अरे हाँ या ना? हम लोग मानते हैं। अब इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो भगवान को नहीं मानते, मतलब वो किसी धर्म को नहीं मानते हैं, उन्हें बोलते हैं नास्तिक। क्या बोलते हैं? नास्तिक।